Hello everyone, welcome to my YouTube channel let's study English. तो जैसा कि हम डेली UP TGT और पीजीटी से, अ, के मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन का प्रैक्टिस सेट लगा रहे हैं, तो उसी सीरीज़ में ये आज का थर्ड प्रैक्टिस सेट है जो आज हम इसे सॉल्व करेंगे। ठीक है, और जिस किसी ने पिछले दो प्रैक्टिस सेट नहीं देखे हैं तो वो उन्हें भी देख सकता है इसी चैनल पर जाकर, यानी लेट्स स्टडी इंग्लिश पर जाकर। ओके, तो शुरू करते हैं फिर आज के क्वेश्चंस हमारे। ठीक है, पहला क्वेश्चन देखते हैं। यस, फर्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं हम। हाँ, ये क्वेश्चन है, the reference of faithful shepherd appear in which of the following poem. ऐसी कौन सी पोएम है जिसमें फेथफुल शेफर्ड का रेफरेंस दिया हुआ है? तो देखते हैं, ऑप्शन है हमारे पास crossing the bar, Dover beach, Rugby chapel या नन ऑफ द अबव। कौन सी पोएम है ऐसी? क्या होगा इसका राइट आंसर? यस, ये पोएम है रग्बी चैपल। अच्छा, ये पोएम किसने दी थी? किसकी है ये पोएम्स? हाँ, ये पोएम थी मैथ्यू आर्नोल्ड की। ठीक है, ये ध्यान में रखना है। और ये लिखी गई थी, हम्म, कब लिखी गई थी ये? हाँ, 67 में तो ये पब्लिश हुई थी और 40 में, 1840 में ये लिखी गई थी। ठीक है, तो इसे भी ध्यान में रखना है कि अगर रि-, रिटर्न होने की बात आए तो 1840 है और अगर पब्लिशिंग की बात आए तो ये 1867 है। Now moving to the next question. हाँ, अब इस क्वेश्चन को देख लेते हैं। ये क्वेश्चन है, which of the following periodicals was started by Walt Whitman. तो नीचे जो पीरियोडिकल्स दिए हुए हैं, मतलब जो पुराने ज़माने के, पुराने टाइम पे जो जर्नल वगैरह आते थे उनके बारे में बात हो रही है। तो इनमें से कौन सा ऐसा जर्नल था जो वॉल्ट विटमैन के द्वारा शुरू किया गया था, हमें ये बताना है। तो पहला ऑप्शन है लॉन्ग आइलैंडर, सेकंड है द मिरर, थर्ड है द आउटलुक और नन ऑफ द अबव। क्या होगा इसका राइट आंसर? हम्म, इसका राइट आंसर है option number A, the Long Islander. ठीक है, ये Long Islander News, it is a local news organisation, okay, that covers the town of Huntington, New York. Okay, ठीक है, अब आगे चलते हैं। हाँ, हमारा एक क्वेश्चन देख लेते हैं। The lines I am forced by the five sense of the five senses, ये किसने दी थी? ये ये लाइन किस पोएम में है? यूलिसिस में है, हेम्स ऑफ इन डार्कनेस में है, या द विजिटर्स में है, या द लुकिंग ग्लास में है? क्या हुआ इसका राइट आंसर? सोचिए और आंसर करने की कोशिश कीजिए। Ulysses, Hymns in Darkness, the Visitor, या द लुकिंग ग्लास? यस, इसका राइट आंसर है option number B, Hymns in Darkness. Now next question, Gift of Outright. Gift of Outright is a poem. ये पोएम किसने दी थी? Walt Whitman, Robert Frost, William Faulkner, none of the above. क्या हुआ इसका राइट आंसर? सोचिए और आंसर करने की कोशिश कीजिए। क्या हो सकता है इसका right answer? Gift of the outroot outright, sorry, the Gift of Outright किसकी पोएम है ये? यस, ये पोएम है रॉबर्ट फ्रॉस्ट की। और रॉबर्ट फ्रॉस्ट की एक बहुत ही फेमस पोएम है जो पंडित जवाहरलाल नेहरू को भी बहुत ज़्यादा पसंद थी और अक्सर उससे क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। तो उसका नाम क्या था? हम्म, Stopping by Woods in a Snowy Evening. ठीक है, ये नाम नेम है। ये भी पोएम जो है वो रॉबर्ट फ्रॉस्ट की है, स्टॉपिंग बाय वुड्स वाली। ठीक है, तो ध्यान रखनी, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पोएम है इनकी। Okay, now moving to the next question. Who is a burly landlord in the Barbers Trade Union? ठीक है, उस लैंडलॉर्ड मतलब एक कैरेक्टर है जो बार्बर्स ट्रेड यूनियन में है, तो उसका नाम बताना है। बर्ली लैंडलॉर्ड कौन था वो? विजय चंद था, परमचंद था, थानूचंद था, नन ऑफ the above. क्या होगा इसका राइट आंसर? सोचिए और आंसर करने की कोशिश कीजिए। देखिए, आप इस वीडियो को पॉज करके भी इसका आंसर पहले अपने आप से गैस करके लगा सकते हैं और उसके बाद देख सकते हैं कि आपके कितने आंसर्स करेक्ट हो रहे हैं। ठीक है, तो इसका इसका राइट आंसर हो जाएगा, इसमें जो कैरेक्टर था वो था Vijay Chand. Okay, now moving to the next question.
इसे देख लेते हैं। Which of the following mismatched in view of word and meaning. अब वर्ड मीनिंग्स के अकॉर्डिंगली हमें देखना है कि कौन सा मिसमैच है। फर्स्ट है हॉर्ड। हॉर्ड का मीनिंग क्या? एंथुजियास्टिक होता है। नेक्स्ट है, इसे जेल भी जी ए I L करना चाहिए था, ठीक है, जेल का मीनिंग क्या होता है? प्रिजन होता है। सेशन का मतलब क्या होता है? एक्ट ऑफ गिविंग अप है, या फिर असे का मतलब क्या होता है? टू टेस्ट है। कौन सा मीनिंग इसमें मिसमैच्ड है हमें ये बताना है। बाकी तीन मीनिंग सही होंगे, इसमें एक गलत होगा, उसे हमें बताना है। तो इसका राइट आंसर क्या है? यस, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, होड का मीन्स एंथुजियास्टिक नहीं होता, ठीक है। Now moving to the next question. Hmm, I hope ये आपको प्रॉपर क्लियरली दिख रहा है। Which of the following rules is incorrect with reference to grammar. Grammar के कुछ रूल्स दिए हुए हैं स्टेटमेंट के मेथड में, और हमें ये बताना है कि कौन सा इनमें से इनकरेक्ट है, ठीक है। तो पहला क्या है? Two main clause separated only by a comma can not stand in English. Part B है, when and is added to a pronoun governed by a preposition, the letter, the latter governs and proceed the relative pronoun also. Third statement है, should with the second and third person means ought to. D, would with the subject in the first person gives the meaning of ought to. कौन सा इनकरेक्ट है इसमें से? देखिए आजकल इजी क्वेश्चन तो पूछे नहीं जाते हैं कि सीधे सीधे पूछ लिया। इसी तरीके से स्टेटमेंट मेथड में बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जैसे फिगर ऑफ स्पीचेस में भी आजकल लाइंस कम दी जाती हैं, जबकि फिगर ऑफ स्पीचेस की, अ, डेफिनेशंस स्पेशली ज़्यादा पूछ ली जाती हैं, उनके कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में भी। लास्ट ईयर भी जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है हमारा, उसमें भी काफ़ी सारी चीज़ें ऐसे ही पूछी गई हैं, जैसे बायोग्राफी क्या होती है, ऑटोबायोग्राफी क्या होती है, या फिर एसे क्या होता है, ठीक है, तो या फिर एसे के विषय में इनमें से कौन सी स्टेटमेंट गलत है। तो इसलिए हमें हर एक चीज़ की डेफिनेशन प्रॉपर वे में पता होनी चाहिए, तभी हम उन्हें करेक्ट कर सकते हैं। और यही रूल ग्रामर में भी फॉलो होता है कि इ-, अब ज़्यादातर जो एग्जामिनर है वो रूल को लेकर क्वेश्चन बनाता है, ठीक है, वो डायरेक्टली नहीं पूछेगा कि इसमें से नाउन क्या है, प्रोनाउन क्या है, वो उनकी कैरेक्टरिस्टिक्स को फोकस करेगा। तो ऐसा ही ये क्वेश्चन मैंने बनाया है, तो इसे देख लीजिए। पहला, इसमें पहले स्टेटमेंट थी two main clause separated only by a comma can not stand in English.
तो ये करेक्ट है। जब हम दो मेन क्लोज की बात करें तो वो कभी भी कोमा से स्टैंड नहीं करती, उनके लिए एक, अ, कंजंक्शन का यूज़ करना पड़ता है जिसे कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन भी बोलते हैं। ठीक है, अब ये स्टेटमेंट हमारी सही हो गई। अब अगली स्टेटमेंट देख लेते हैं। When and is added to a pronoun governed by a preposition. जब हम एंड को ऐड करते हैं एक प्रोनाउन के साथ जो एक प्रीपोजिशन के द्वारा गवर्न किया गया है, the latter, the latter governs and precede the relative pronoun also. तो ये स्टेटमेंट भी हमारी राइट है और हमारी फर्स्ट स्टेटमेंट भी करेक्ट थी। ठीक है, अब ऑप्शन नंबर सी देख लेते हैं। Should with the second and third person means ought to. जो सेकंड और थर्ड पर्सन है उसका मीनिंग क्या ओट टू होता है? नेक्स्ट है हमारा would with the subject in first person gives the meaning of ought to. तो क्या है इसका राइट आंसर? हम्म, बताइए। इसका राइट आंसर है option number D, would with the subject of first person gives the meaning of ought to. ठीक है, now moving to the next question. हाँ, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं हम, इसे देख लेते हैं। The prelude consist of books. अच्छा, सबसे पहले तो आप ये बताइए कि प्रिल्यूड किसकी पोएम है, ठीक है, और किस फॉर्म में लिखी गई है। अच्छा, इसका आंसर आपको मुझे कमेंट बॉक्स में लिख कर देना है। ठीक है, प्रिल्यूड किसकी बुक है, चलो ये तो मैं ही बता दे दूँ किसकी है, वर्ड्सवर्थ की है। ठीक है, और ये किस फॉर्म में लिखी गई थी ये आपको बताना है। और इसमें टोटल कितनी बुक्स हैं, हम्म, इसमें टोटल कितनी बुक्स हैं बताइए। यस, वेरी इजी क्वेश्चन। इसमें टोटल कितनी बुक्स हैं? इसमें टोटल ट्वेल्व बुक्स हैं। चलें आगे। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लग रही है तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे कि मेरे, मुझे भी मोटिवेशन मिले। ठीक है, तो, अ, सॉरी मैंने टिक गलत कर दिया है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, इसमें टोटल फोर्टीन बुक्स हैं। ठीक है, now moving to the next question. Which character of Dickens keeps on hoping that something will turn up? Option है Barkis, Micawber, Uriah Heep, Miss Havisham. क्या होगा इसका राइट आंसर? डिकेंस का ऐसा कौन सा कैरेक्टर है कीप जो कीप्स ऑन होपिंग, जो उम्मीद रखता है that something will turn up.
कौन है वो? यस, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, मीकाबर। और आपको मुझे इसके बारे में बताना है कि मीकाबर डिकेंस के कौन से नॉवल में पाया जाता है, किसमें है ये कैरेक्टर, ये आपको कमेंट बॉक्स में मुझे आंसर देना है। Now moving to the next question, इसे देख लेते हैं। Which of the following pairs is mismatched in a series of singular to plural. यहाँ पर ध्यान रहे कि ये जो मैचिंग दिए हुए हैं इनमें से जो मिसमैच है ये तो हमें बताना ही है, पर इसमें ये एक चीज़ ध्यान रखनी है कि यहाँ पर सिंगुलर से प्लूरल किए जा रहे हैं, तो इसी को ध्यान में रखकर हमें बनाना है। मतलब इधर की कॉलम जो है वो सिंगुलर की है और इधर की कॉलम जो है वो प्लूरल से रिलेटेड है। तो देख लेते हैं पहला क्या है, क्राइटेरिया, और क्राइटेरिया का क्या किया हुआ है, क्राइटेरियन। तो आपको बताना है क्या क्राइटेरिया जो है वो सिंगुलर है और क्राइटेरियन प्लूरल है। नेक्स्ट है ब्यूरो, ब्यूरो का ब्यूरेक्स। नेक्स्ट है मीडियम, मीडियम का क्या हुआ, मीडिया। डी है रेडियस, रेडियस का क्या हो गया, रेडी। बताइए कौन सा इसमें राइट आंसर होगा, मतलब कौन सा मिसमैच्ड है ये भी, ठीक है, सोचिए और आंसर करने की कोशिश कीजिए। हम्म, देखिए जो हमारा रेडियस होता है ना, ये रेडियस सिंगुलर फॉर्म में है और इसकी जो प्लूरल फॉर्म होती है वो रेडी होती है, यानी कि ये वाला तो बिल्कुल करेक्ट है। नाउ अगर सी की बात करें तो इसमें मीडियम जो है ये पहले से ही सिंगुलर फॉर्म में है और हमेशा मीडियम का जो प्लूरल फॉर्म होती है वो मीडिया ही होती है, तो ये इसकी प्लूरल फॉर्म है, तो ये भी करेक्ट हो गया हमारा। नाउ अगर हम पार्ट बी की बात करें तो ब्यूरो, ब्यूरो क्या है हमारा, ये भी पहले से ही सिंगुलर फॉर्म में है और इसकी प्लूरल फॉर्म ब्यूरेक्स होती है, ठीक है, तो ये भी राइट हो गया। लेकिन अगर हम क्राइटेरिया और क्राइटेरियन की बात करें तो जो क्राइटेरियन है ये सिंगुलर फॉर्म में है और जो क्राइटेरिया है ये प्लूरल फॉर्म में है, तो इसलिए ये ही मिसमैच्ड हो जाएगा। तो इस हमारा राइट आंसर क्या होगा इसमें, हमारा राइट आंसर होगा option number A, criteria criterion, ठीक है। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, हाँ अब यहाँ से कुछ क्वेश्चन मैंने एरर के उठाए हैं, तो आप एरर के क्वेश्चंस देखने, देख लीजिए कि इनमें कि एक सेंटेंस को ही चार पार्ट्स में डिवाइड किया हुआ है और हमें बताना है कि कौन से पार्ट में एरर है। तो सेंटेंस क्या है हमारा, दिस, यहाँ से शुरू है question, this car is superior and more costly than the one I have. बताइए क्या होगा इसका right answer? This car is superior and more costly, कौन से पार्ट में एरर है?
हम्म देखिए अगर हम पार्ट ए की बात करें तो पार्ट ए में सिर्फ इतना दिया है this car is, तो इसमें तो कोई एरर दिख नहीं रही है क्योंकि कार सिंगुलर है, सिंगुलर के साथ इज आया है। अगर हम पार्ट बी की बात करें तो पार्ट बी में दिखा दिया है सुपीरियर, तो सुपीरियर में भी कोई एरर नहीं हो सकता, ये हो सकता है इज सुपीरियर। आगे दिया है and more costly than the than the one I have, तो कहाँ है इसमें एरर? यस, इसके पार्ट सी में एरर है, मतलब एंड मोर कॉस्टली ये वाला जो पार्ट है इसमें एरर है, ठीक है। Now moving to the next question. Hmm, you will either have to improve your work और I shall have to dismiss you from school. देखिए ये पार्ट ए है हमारा, ये पार्ट बी है और ये पार्ट सी है जो यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, यहाँ से और यहाँ तक, ये पार्ट सी है और ये पार्ट डी है। अब आपको आंसर करना है। You will either have to improve your work और I shall have to dismiss you from school. कौन से पार्ट में एरर लग रहा है यहाँ? हम्म, यस, इसके पार्ट ए में ही एरर है, you will either have to, ठीक है। तो अब चलते हैं हम नेक्स्ट पे, यहाँ पे देख लेते हैं। यहाँ भी देखो पार्ट दिए हुए हैं एक सेंटेंस के, यहाँ पे पार्ट ए ये है जो यहाँ से यहाँ तक है, उसके बाद पार्ट बी यहाँ से शुरू होता है और यहाँ तक है, ये पार्ट बी है। उसके बाद ये पार्ट सी है, he has, और नेक्स्ट है हमारा पार्ट डी जो रिमेनिंग पार्ट है, ठीक है। तो सेंटेंस है he had been to school but, यहाँ पर टी है ध्यान रखना, but he has learn nothing there. He had been to school but he has learned nothing there. कौन से पार्ट में एरर है? देखो यहाँ पे जब यहाँ हमने हैड बीन का यूज कर लिया, he had been to school, तो यहाँ पे हैज नहीं आ सकता, इसका मतलब पार्ट सी में हमारा एरर है। Now moving to the next question, इसमें देख लेते हैं कहाँ पर एरर है। तो इसका पार्ट ए ये है, पार्ट बी ये है, देन ये पार्ट सी है एंड पार्ट डी। पढ़ लेते हैं। His failing to answer the question made the police suspect him. बताइए कहाँ पर है एरर इसमें? हम्म, Yes, इसका राइट आंसर है option number A, his failing to. ठीक है, now next question, there is always danger of panic when a fire breaks. रुकिए एक मिनट, क्योंकि मैंने क्वेश्चन नंबर डाले नहीं है। There is always danger of panic when a fire breaks up in a crowd city. बताइए कौन से पार्ट में एरर है? ये पार्ट ए है हमारा, ये पार्ट बी है, ये सी है, ये डी है। There is always danger of panic when a fire breaks up in a crowd city. ध्यान से देखिए कहाँ है error. There is always, part A बिल्कुल करेक्ट है। पार्ट बी की बात करें तो डेंजर ऑफ पैनिक ये भी करेक्ट है। When a fire breaks up, तो यहाँ पे आ फायर नहीं होना चाहिए, फायर के साथ कभी भी कोई आर्टिकल नहीं लगेगा। ठीक है, तो पार्ट सी में ही हमारा एरर हो जाएगा। Now moving to the next question, the opposite of supercilious. Supercilious का हमें अपोजिट बताना, ध्यान रखना एंटोनिम बताना है। तो ऑप्शन ए है स्नोबिश, बी है मीक एंड हम्बल, सी है एरोगेंट, डी है सुपरफिलियस, सुपरफिशियल। तो सुपरसीलियस का क्या अपोजिट होगा हमारा, बताइए। हम्म, इसका राइट आंसर है मीक एंड हम्बल। जैसा कि देखने से पता चल रहा है सुपर सी सीरियस का अपोजिट हो जाएगा मीक एंड हम्बल। ठीक है, now moving to the next question, which of the following is written incorrectly. हमें इनके राइटिंग पोजीशन बतानी है कि कौन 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 सा करेक्टली लिखा हुआ है और कौन सा नहीं। तो हमें बेसिकली ये बताना है कि क्या ये स्पेस दे देकर लिखे जाते हैं या नहीं। तो अगर हम पहले की बात करें परसेंट, क्या परसेंट ऐसे ही लिखा जाता है? हमें ये चेक करना है। समटाइम्स, समटाइम्स ऐसे ही लिखा जाता है। ऑल राइट, एटलीस्ट, बताइए कौन सा इनमें से इनकरेक्टली रिटर्न है। तो देखिए समटाइम्स जो होता है वो बिल्कुल करेक्ट लिखा हुआ है, रुकिए सॉरी एक मिनट, हाँ अब ठीक है। तो समटाइम्स जो है वो बिल्कुल करेक्ट लिखा हुआ है, इसमें स्पेस है, सही है। ऐसे ही ऑल राइट, ऑल राइट भी बिल्कुल करेक्ट लिखा हुआ है और एटलीस्ट ये भी सही है। लेकिन ये जो परसेंट है ना, इसे ऐड करके लिखा जाता है, ऐसे दूर दूर नहीं लिखा जाता। ठीक है, तो यहाँ क्या होगा, P E R C E N T. ठीक है, इन्हें ऐड करके लिखा जाएगा, इसमें गैप नहीं होना चाहिए। Now moving to the next question, इस क्वेश्चन को देख लेते हैं। Which of the following is mismatch. फिर से मिसमैच वाला क्वेश्चन है तो हम इसे देखेंगे।
ठीक है, ऑप्शन ए है Truman Capote's the cold blood. Truman ने एक वर्क लिखा है द कोल्ड ब्लड, वो क्या है? नॉन फिक्शनल नॉवल है। Option B E L Doctorow's ragtime क्या है? डॉक्यूमेंट्री फिक्शन है। S W Scott's Ivanhoe historical novel है। वी एन सिंक्लेयर्स जंगल क्या है? ये लिखा हुआ है नेस्टले रोम है, रोमन है, नेस्ले रोमन, सॉरी मैं इसे प्रोनाउंस नहीं कर पा रही हूँ, तो ये है नॉस्टले रोमन। ओके, तो क्या है इसका राइट आंसर? कौन सा इसमें से मिसमैच्ड है हमें ये बताना है। वैसे ये टीजीटी में नहीं आने वाला क्वेश्चन, ये पीजीटी के लिए ज़रूरी है, तो ध्यान रहे। क्या होगा इसका राइट आंसर? यस, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Which is not correct statement for metonymy figure of speech. ठीक है, तो अब ये फिगर ऑफ स्पीच आ गई है हमारी मेटोनमी, इसके बारे में हमें देखना है कि कौन सी स्टेटमेंट क्या नहीं है, करेक्ट नहीं है। ठीक है, नोट को स्पेशली ध्यान में रख के हाईलाइट करके देख लेना है। तो ऑप्शन नंबर ए है हमारे पास Greek language metonymy denotes a change of name. B है metonymy occurs where one thing is applied to another with which it has become closely associated. C है in metonymy a part of something is used to signify the whole. और डी है the sceptre can be used to stand for a king in metonymy. कौन सा ऑप्शन गलत होगा? मतलब इसके लिए हम मेटोनमी के सारे कैरेक्टरिस्टिक्स पता होने चाहिए, तो इसमें कौन सा इनकरेक्ट है? देखिए फर्स्ट जो दिया हुआ है the Greek language metonymy denotes a change of name, ये बिल्कुल राइट है। ठीक है, अगला metonymy occurs where one thing is applied to another with which it has become a closely associated, ये भी करेक्ट है। Now in metonymy a part of something is used to signify the whole, ये रॉन्ग हो जाएगा क्योंकि ये कैरेक्टरिस्टिक्स तो किसकी होती है, सिनेकडकी की होती है। ठीक है, ध्यान रखना ये कैरेक्टरिस्टिक्स किसकी है, सिनेकडकी, ध्यान रखना ये सिनेकडकी की कैरेक्टरिस्टिक्स है। और ऑप्शन नंबर डी क्या है, the sceptres can use to stand for a king in the metonymy, ये भी करेक्ट है। तो इनकरेक्ट स्टेटमेंट कौन सी हो जाएगी हमारी, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, तो इसका यही राइट आंसर है। Now moving to the next question, इस क्वेश्चन को देख लेते हैं। Which of the following authors wrote the essay Naples India and mine? कौन सा ऑथर ऐसा है जिसने ये वाला एसे लिखा है, Naples India and mine? Kamala Das ने लिखा है, ए के रामानुजन ने लिखा है, रोहितांत मिस्त्रे ने लिखा है, निसीम एजिकल ने लिखा है। किसने लिखा है ये वर्क? सोचिए। यस, ये वर्क है निसीम एजिकल का। ठीक है, निसीम एजिकल जो एक इंडियन जैविस पोएट थे और ये एक्टर भी थे, प्ले राइट भी थे, एडिटर भी थे और आर्ट क्रिटिक थे। ठीक है, ओके, ये आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन था। Thank you so much. अगर आपको मेरी वीडियो बहुत अच्छी लगती है तो आप प्लीज़ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मैं डेली आपके लिए इसी तरीके से प्रैक्टिस सेट कराऊंगी। और जिन्होंने मेरे पिछले प्रैक्टिस सेट नहीं देखे हैं तो वो उन्हें भी मेरे चैनल पर जाकर देख सकता है। चैनल का नेम है let's study English. Thanks for watching.